6 नवंबर 2022 शिफ्ट फर्स्ट vanpal answer ki। अटपरी, अमरशाही, उदयशाही, शिवशाही क्या है? फ्रेंड्स, ये एक प्रकार की पगड़ियाँ हैं। आंसर बी एक प्रकार की पगड़ियाँ हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजस्थान में सिंचाई का मुख्य स्रोत क्या है? फ्रेंड्स, हम वनपाल की आंसर की देख रहे हैं जो इसका पेपर 26 नवंबर की शिफ्ट फर्स्ट में हुआ है, तो इसका आंसर है नलकूप। मल्लीनाथ जी का मंदिर कहाँ स्थित है? तिलवाड़ा। तिलवाड़ा बाड़मेर में मल्लीनाथ जी का मंदिर है। निम्नलिखित में से धनायन अपमार्जक कौन से हैं? तो सेटिल ट्राईमेथिल अमोनियम ब्रोमाइड, ये फ्रेंड्स सेकंड आंसर आपका होगा। साइंस के क्वेश्चन है। राजस्थान राज्य को कितने कृषि जलवायु प्रदेशों में वर्गीकृत किया गया है? आंसर है सी, 10 जलवायु खंडों में बांटा गया है। स्वान पुष्प पुष्प रंग की वंशागति की किसका उदाहरण है? स्वांग पुष्प जो है पुष्प की किसकी उदाहरण है? तो अपूर्ण प्रभाविता का नियम जो कि मेंडल का है फ्रेंड्स। डॉक्टर सुधीर भंडारी को कुलपति नियुक्त किया गया है राजस्थान स्वास्थ्य विज्ञान और विश्वविद्यालय का। ठीक है फ्रेंड्स, फर्स्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। प्रसिद्ध जेत सागर तालाब कहाँ स्थित है? जेत सागर बूंदी में स्थित है फ्रेंड्स, आंसर सी हो जाएगा। फ्रेंड्स जीके के बहुत ही इजी क्वेश्चन आए हैं और जो करंट अफेयर है वो भी इजी आया है, आप पेपर मिलाते जाइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, श्रीलाल जोशी का संबंध किससे है? श्रीलाल जोशी का चिन्ह जो अपन संबंध है वो फट चितेरे से है, आंसर बी है। मृदा संरक्षण की प्रमुख विधि कौन सी है? सॉरी, इसमें पूछा गया है मृदा संरक्षण की प्रमुख विधि कौन सी नहीं है फ्रेंड्स, ऐसा पूछा गया है। तो इसमें आपका ऑप्शन सी हो जाएगा, रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग, ये नहीं है। सफ़ेद मेमन और पत्तों की बिरादरी किसकी उपन्यास का की रचना है? किस उपन्यासकार की रचना है? तो मणि मधुकर की रचना है सफ़ेद मेमन। मिलाते जाएं आप साथ के साथ। राजस्थान का उत्तर दक्षिणी विस्तार कितना है? यानी उत्तर से दक्षिणी विस्तार जो है वो 2826 किलोमीटर, 2826 किलोमीटर का उत्तर से दक्षिण तक और पूर्व से 25। उदयपुर में भारतीय लोक कला मंडल का जो है किसने किया था? तो इसका आपने भारतीय लोक कला मंडल जो उदयपुर में है, देवीलाल सागर, बी आंसर हो जाएगा। स्वस्थ बेटी अभियान जनवरी 2022 में किस किस जिले से प्रभावित किया गया है? अलवर जिले से फ्रेंड्स। करंट अफेयर बहुत ईजी, अलवर आंसर हो जाएगा।
धोली पुष्प राजस्थान के किस संत से संबंधित हैं? संत लालदास जी। धोली धूप धोली धूप धोली धूप का संबंध संत लालदास जी से है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने अगस्त 2022 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मानगढ़ धाम को राष्ट्रीय स्मारक का दर्जा देने के लिए अनुरोध किया। यह कहाँ स्थित है, किस जिले में स्थित है? तो यह बांसवाड़ा जिले में स्थित है। नाइस क्वेश्चन। जाखम सिंचाई परियोजना राजस्थान के किन जिलों को सिंचाई सुविधा प्रदान करती है? तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ, उदयपुर, चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़ जिलों को जाखम परियोजना परियोजना से लाभान्वित है। निम्नलिखित अभ्यारण्यों में से कौन सा उड़न गिलहरी के लिए प्रसिद्ध है? उड़न गिलहरी के लिए कौन सा अभ्यारण्य प्रसिद्ध है? सीता माता अभ्यारण्य उड़न गिलहरी के लिए प्रसिद्ध है, जो कि प्रतापगढ़ जिले में पड़ता है। भीलवाड़ा में 1944 में किस किसने मलिक शाह मलिक इसकी उपाधि, ये था नारायण देवी वर्मा। इसका आंसर हो जाएगा, महिला के बारे में पूछा गया है, नारायण देवी वर्मा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मीनाकारी की थेवा कला के लिए राजस्थान का कौन सा जिला प्रसिद्ध है? तो प्रतापगढ़ जिला जो है मीनाकारी थेवा कला के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सम्मिलित नहीं है? सम्मिलित नहीं है पूछा है तो शेरगढ़ बारह में है, वन विहार धौलपुर, फुलवारी किनार उदयपुर, लेकिन केला देवी जैसा हम आपने पढ़ा केला देवी करौली में है, तो ये आंसर गलत हो जाएगा। राज्य की उद्यमी की भावना जागृत करने के लिए हेतु सरकार ने 19-20 अगस्त को राजस्थान में डेजी फेस्ट 2022 का आयोजन किया था, जयपुर जिले में किया था। Answer first. Mewar के निम्नलिखित शासकों में से किसने इब्राहिम लोदी को खतौली के युद्ध में पराजित किया? खतौली के युद्ध में पराजित करना राणा सांगा और के मध्य हुआ था, राणा सांगा के मध्य, तो राणा सांगा ने पराजित किया था खतौली के युद्ध में इब्राहिम लोदी को। रानीखेत रोग किसका सर्वाधिक सामान्य रोग है? रानीखेत रोग मुर्गियों का सामान्य रोग है, ये साइंस का क्वेश्चन है, मुर्गियों में रानीखेत का रोग होता है। राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र, राष्ट्रीय ऊंट अनुसंधान केंद्र बीकानेर जिले में है फ्रेंड्स। ओदक दुर्ग से आपका अभिप्राय क्या है? तो ओदक दुर्ग यानी जल दुर्ग, तो आंसर फर्स्ट हो जाएगा। 12.5 का कितना प्रतिशत 50 है, यानी 12.5 का आपको 50% निकालना था, है ना, कितना प्रतिशत 50 है तो इसका 400 आंसर हो जाएगा। बूंदी में कजली तीज का त्यौहार किस महीने में आयोजित किया जाता है? तो आपको पता होगा भाद्रपद कृष्ण तृतीया यानी भाद्रपद माह में आयोजित किया जाता है। जीवाश्म उद्यान जैसलमेर में प्रसिद्ध है।
अंकल वुड फॉसिल पार्क जिसे आप जानते होंगे, तो आंसर सी हो जाएगा। अच्छे क्वेश्चन आए काफ़ी। स्त्रियों का आभूषण नेवरी शरीर के किस भाग में पहना जाता है? नेवरी नामक आभूषण पाँव में पहना जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, किस वागड़ की मीरा भी कहा जाता है? वागड़ की मीरा, मीरा गौरीबाई को, जो कि हमारे बांसवाड़ा जिले से संबंधित है, गौरीबाई वागड़ की मीरा कहा जाता है। सिंपल क्वेश्चन है फ्रेंड्स। दस्तूर कोम यार में राजस्थान के किस राज्य से संबंधित हैं? जयपुर जिले से संबंधित है फ्रेंड्स। दस्तूर कोमवार का संबंध जयपुर से है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये भी आपके मतलब थोड़ा सा हार्ड तो था, लेकिन फिर भी आपकी किताबों में है तो इजी है। इसके बाद उपाधियों वाला क्वेश्चन आया, अकबर ने किसे फरजंद की उपाधि दी? फरजंद की उपाधि मान सिंह को दी थी और उज्जमानी की पूछ ले तो हरकुबाई को दी। सर्वप्रथम राजस्थान में कहाँ पुष पूर्व पाषाणकालीन कुल्हाड़ी की खोज मिली थी? फ्रेंड्स, कुल्हाड़ी की खोज चित्तौड़ और भीलवाड़ा में, आंसर सी। राजस्थान में इको टूरिज्म पॉलिसी 2021 में आई थी, वेरी नाइस, पूछा गया था अभी वीडियो के एग्जाम में भी लास्ट बार। कोपेन के अनुसार श्री गंगानगर कहाँ किस क्षेत्र में आता है? Shri Ganganagar B S H W अर्धशुष्क क्षेत्र में आता है। हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना किसने की? हाड़ौती प्रजामंडल की स्थापना आपको पता है 1934 में हुई थी, नयनुराम शर्मा ने की थी। केंद्रीय शुष्क बागवानी संस्था बीकानेर में है। ठीक है फ्रेंड्स, काजरी जोधपुर में है। उत्तर और पश्चिमी रेलवे का मंडल मुख्यालय कहाँ है? उत्तर पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय आपको पता है जयपुर जिले में है। उत्तर पश्चिमी रेलवे का मुख्यालय जय राजस्थान में है। राजस्थान का पहला 100% स्वास्थ्य बीमा कवरेज नरसाणा, नरसाणा से है। ठीक है फ्रेंड्स, राज्य के प्रथम वर्चुअल कोर्ट का ई उद्घाटन कब हुआ? S S Shinde. Virtual court का उद्घाटन एस एस शिंदे ने किया। ठीक है फ्रेंड, 42 दिन में। सदिश राशि को पहचानिए, संवेग जिसकी दिशा, धारा की दिशा और वेग दोनों समान हो तो सदिश कहते हैं, तो संवेग इसका आंसर हो जाएगा संवेग। प्रसिद्ध कुंभे श्याम का मंदिर कहाँ स्थित है? कुंभे श्याम का मंदिर चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित है। ठीक है, तो प्रकाश इसके किनारों पर मुड़ जाता है, इस प्रभाव को बोलते हैं व्यतिकरण। व्यतिकरण की घटना में प्रकाश एक जगह से मुड़ जाता है। राजस्थान के बागर प्रदेश का भाग कौन है? बागर प्रदेश का भाग नहीं है तो बनास बेसिन, बाकी सब तो बागर बेसिन के भाग है, लेकिन बनास बेसिन बागर बेसिन का भाग नहीं है।
बागर प्रदेश का भाग नहीं है। वापस दूसरा क्वेश्चन आया, राजस्थान की बागर प्रदेश का भाग नहीं है तो शेखावाटी प्रदेश, बागर, बाकी सब प्रदेश बागर प्रदेश के हैं लेकिन शेखावाटी नहीं है। जवाई बांध परियोजना राजस्थान के किस जिले में है? तो पाली जिले में है फ्रेंड्स। इसी से वापस आपको कंफ्यूज करने के लिए एक क्वेश्चन और दिया गया है, आप नेक्स्ट देखें। जाखम सिंचाई परियोजना का संबंध प्रतापगढ़ जिले से है। कई लोग जवाई और जाखम में कंफ्यूज हो गए होंगे, फिर भाई इजी क्वेश्चन था। बाकी बूंदी के राज्य में प्रसिद्ध चित्रशाल का निर्माण राव उमेद सिंह के समय हुआ था। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन।